विदीशा जिले के पठारी से करीबन 10 किलो मिटर दूर ग्राम गोड खेडी में नौरातरी के पावन पर्व पर प्रतिवर्शा नुसार इस वर्ष भी गोड खेडी हनुमान जी के मंदिन में भवे चुन्री यात्रा निकाली गई जो ग्राम गोड़ खेडी से करीबन 2 किलो मिटर विजासन धाम पठार वाली माताजी के यहां पैधल-पैधल चुन्री यातरा पहुची जिसमें समस्त ग्राम वाश्य द्वारा बताया गया कि यह चुन्री यातरा पहली बार ग्रामिनों के सही अब से निकली गई है जिसमें पहली बार 51 मिटर चुनरी की लंबाई है वहीं इस वर्ष 51 मिटर की चुनरी माता के मंदिर में चड़ा ही गई जिसमें सेक्रों की संख्या में भक्त गण, महिलाये सहीद, बुड़े बच्चे भी 2 किलो मिटर पैदल यात्रा कर माता की चुनरी लेकर सुबर 9 बजे रवाना हुए जो मुख्य मार्गों से होते हुए बिजासेन माता मंदिर पर चुनरी यात्रा समाप्त हुई विदिशा से आसे सहले की रिपोर्ट लेकर को वरह ताम इंक help न hice हुए लेकरी रिपोर्थ से भी 1 कि रवाद याधद लिपने बेदिए भी 2 कि रवादा की टंर तिमbahnतै क्यों से भी 2 कि रॉादा भी 2 कि याधदा सब्सक्राइब गोड़ खेरी द्वारा की गई चुन्नी आत्रा जो की हनुमान जी मंदे शेशी दी बीजा शेन पठार वाली माता रानी के यहां निकाली गई इसमें सबी बुड़े बच्चे महला आदी दो किलो मीटर पैदल चल कर रहा है की चुन्नी आत्रा पूण की 21 मीटर के चुन्नी आत्रा की गई जिसमें सबीक ग्रांवाश्यों की सुरक्षा के लिए की गईос हेलो फ्रेंद्स आप देख रहे हमारा चैनल s24 news हमारे सारे वीडियोस सब्से पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें झाल झाल